प्रिय विद्यार्थियों, पाठ चार का हम अध्ययन कर चुके हैं, जिसका शीर्षक है चाँद से थोड़ी गप्पें। शीर्षक क्या है? चाँद से थोड़ी गप्पें। इसके कवि कौन है? शमशेर बहादुर सिंह जी। कौन थे कवि? शमशेर बहादुर सिंह जी। चाँद से थोड़ी गप्पें के कौन है कवि? शमशेर बहादुर सिंह। ठीक है, याद रखना नाम। आज हम इसके क्या कर रहे हैं? प्रश्न उत्तर करने जा रहे हैं। आज इसके क्या करने जा रहे हैं हम? प्रश्न उत्तर करने जा रहे हैं। प्रश्न नंबर एक है, आप पहने हुए हैं कुल आकाश के माध्यम से, लड़की का, लड़की कहना चाहती है। कविता में एक आया था एक, आप पहने हुए हैं कुल आकाश तारों जड़ा आया था। तो इसके माध्यम से लड़की क्या कहना चाहती है बताना है हमें। तो चाँद तारों से जड़ी हुई चादर ओढ़कर बैठा है, चाँद की पोशाक चारों दिशाओं में फैली हुई है। आप किसे सही मानते हैं? प्रश्न क्या है कि आप इनमें से कैसे सही मानते हैं? तो हमें इन दोनों को जोड़ करके, कविता में दोनों बातें आई हुई हैं, लेकिन पोशाक किसे कहा गया है? आकाश को कहा गया है। पोशाक किसे कहा है? आकाश को कहा है। तो लड़की ये बताना चाहती है कि जो संपूर्ण आकाश है वो तुम्हारे चारों तरफ ऐसा लगता है जैसे संपूर्ण आकाश ही क्या है, तुम्हारा वस्त्र है, जिस पर क्या हुए हुए हैं, सितारे जड़े हुए हैं। पूरा आकाश क्या है, ऐसे लग रहा है जैसे तुम्हारा वस्त्र है और उस पर क्या लगे हुए हों, सितारे जड़े हुए हों। इस तरह से इसमें कहना चाहता है कवि। अगला प्रश्न हमारा है, कवि ने चाँद से गप्पे किस दिन लगाई होंगी? इस कविता में आई मदद, बातों की मदद से अनुमान लगाओ और उसका कारण भी पता करो, बताओ। भाई इस कविता में क्या क्या लिखा हुआ था, उसका जो जो कारण लिखे, जो जो लिखा हुआ आया है उसके आधार पर हमें बताना है कि किस तिथि से किस तिथि तक कवि ने चाँद से गप्पे लड़ाई होंगी। कारण बताना है और दिन बताना है। पूर्णिमा के दिन अगर लगाई है तो क्यों लगाई है, अष्टमी से पूर्णिमा के बीच में कैसे, प्रथमा से अष्टमी के बीच में कैसे। तो कारण क्या है, पूर्णिमा चाँद जो होता है वो कैसा होता है, पूर्णिमा को पूरी तरह से गोल नजर आता है। पूर्णिमा को चाँद कैसा होता है, पूरी तरह से गोल होता है। अष्टमी से पूर्णिमा के बीच में, अष्टमी से पूर्णिमा के बीच में कैसा नजर आता है, तिरछा नजर आता है। और प्रथमा से अष्टमी के बीच में क्या आता है, चाँद बहुत ही पतला नजर आता है। प्रथमा से लेके अष्टमी के बीच में चाँद कैसा नजर आता है, बहुत ही पतला नजर आता है। तो इस पाठ में हमें क्या-क्या बताया गया है कि आप गोल हैं और आप तिरछे हैं। दो विशेषताएं बताई गई हैं चाँद की, गोल और तिरछे बताई गई है। तो हमें जो हम, आ, हम जो अनुमान लगा सकते हैं वो कैसे लगा सकते हैं कि लड़की ने जो, जो सॉरी कवि ने जो चाँद से गप्पें लड़ाई है वो कब से कब तक लगाई हैं? अष्टमी से लेकर के पूर्णिमा के बीच में लगाई होंगी। अष्टमी से पूर्णिमा के बीच में चाँद कैसा आता है? तिरछा नजर आता है। और पूर्णिमा होते होते चाँद कैसा हो जाता है? फिर गोल हो जाता है। तो ये दोनों विशेषताएं उसमें दी हुई हैं। तो कवि ने लड़की के माध्यम से जो गप्पें लगाई हैं चाँद से, वो कब से कब तक लगाई होंगी? पूर्णिमा, अष्टमी से लेकर के पूर्णिमा तक लगाई होंगी। अगला हमारा प्रश्न है, नई कविता में तुक या छंद से के बदले बिंब का प्रयोग अधिक होता है। बिंब वह तस्वीर होती है जो शब्दों को पढ़ते पढ़ते, जैसे कोई शब्द हमने पढ़ा और वो हमारे मन में उभर जाते, उसकी तस्वीर हमारे, जैसे मैंने शब्द पढ़ा चाँद, तो चाँद मेरे मन में बन जाता है। चाँद क्या हो जाता है? हमारे दिमाग में उसकी क्या बन जाती है? तस्वीर बन जाती है, हमारे मन में उसकी तस्वीर उभर जाती है। तो कई बार कुछ कवि जो है शब्दों की ध्वनि की मदद से ऐसी क्या करते हैं, तस्वीर बनाते हैं, और कुछ कवि अक्षरों या शब्दों को इस तरह छापने पर बल देते हैं, उनसे कई चित्र हमारे मन में बन जाते हैं। इस कविता में अंतिम हिस्से में चाँद को एकदम गोल बनाने बताने के लिए कवि ने बिल्कुल शब्द बिल्कुल शब्द के अक्षरों का अलग अलग करके लिखा है। तुम इस कविता और किन शब्दों की शब्दों को चित्र की आकृति देना चाहोगे, ऐसे शब्दों को अपने ढंग से लिखकर। कौन से शब्द ऐसे शब्द हैं जिनसे चित्र हमारे मन में चित्र उभर सकते हैं? तो चाँद कैसा होता है? गोल होता है, तो गोल चाँद की हो सकती है हमारे अंदर चित्र, तिरछे चाँद की भी हमारे मन में तस्वीर बन सकती है। ये शब्द जो हैं वो हमारे मन में चाँद की तस्वीर बना सकते हैं। अगला हमारा प्रश्न है अनुमान और कल्पना के आधार पर। कुछ लोग जो होते हैं बड़ी जल्दी चिढ़ जाते हैं। यदि चाँद का स्वभाव भी आसानी से चिढ़ जाने का होता तो किन बातों से सबसे ज़्यादा चिढ़ेगा? चिढ़कर वह उन बातों का क्या जवाब देगा? अपनी कल्पना से चाँद की ओर दिए गए जवाबों को लिखो। हमें कल्पना करनी है। अगर चाँद, कई लोग होते हैं कोई भी बात बोलते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, जल्दी से चिढ़ जाते हैं, तो उनका स्वभाव चिढ़ने वाला होता है। चिढ़कर उन तो चाँद भी जो अगर चाँद का स्वभाव ही आसानी से चिढ़ने वाला होता तो वह किन बातों से चिढ़ जाता, उन बातों का फिर क्या जवाब होता, ये सब हमें लिखना है। अगर चाँद का स्वभाव आसानी से चिढ़ जाने का होता तो वह तिरछे कहने पर भी जरूर चिढ़ता, और घटने बढ़ने की बीमारी के बारे में उसको उसके लिए बताया था तो उस पर भी उसे क्या हो जाता था, बहुत गुस्सा आ सकता था। वह चिढ़कर यही जवाब देगा कि मैं तिरछा नहीं हूँ और ना ही उसमें घटने बढ़ने की क्या है, बीमारी है। ये तो क्या हो सकता है, हमारी नज़र का फेर हो सकता है। जो चिढ़ने वाले होते हैं वो इसी तरह से जवाब देते हैं कि तुम्हारे नज़र का फेर है, वह कि हम तिरछे नज़र आता है। शायद वह हमें यह भी कहेगा कि अपनी नज़र ठीक करवाने के लिए कहाँ जाना चाहिए, डॉक्टर के पास जा कर के हमें क्या करना चाहिए, चश्मा लगवा लेना चाहिए। अगर चाँद चिढ़ता तो हमारी बातों का यह जवाब देता। अगला प्रश्न है, यदि कोई सूरज से गप्पे लगाए तो वह क्या लिखेगा? अपनी कल्पना से क्या लिखना है? गद्य या पद्य में लिखना। इसी तरह कुछ और भी शब्द हैं जिनसे हम गप्पे लगा करके कैसे लिखें, जैसे पेड़, बिजली का खंभा, सड़क, पेट्रोल पंप, इनसे अगर हम गप्पे लगाएँ तो क्या लिख सकते हैं? तो सूरज से अगर हम गप्पे लगाएँगे तो क्या करेंगे? अरे सूरज भाई, इतने क्यों नाराज़ हो? पता नहीं तुम सभी को जलाए जाते हो, तपाते हो दुनिया को जी भर, झुलसा देते हो पेड़ की, पेड़ पेड़ की डालियाँ, झुलसा देते हो पेड़ की डालियाँ होगा, गप्पे नहीं होगा, झुलसा देते हो पेड़ की डालें। तो क्या कह रहा है? सूरज से गप्पे लड़ाते हुए, अरे सूरज भाई इतने क्यों नाराज़ हो? पता नहीं तुम सभी को जलाए जाते हो, तपाते हो दुनिया को जी भर, झुलसा देते हो पेड़ की डालें। कभी लाल तो कभी सफ़ेद नज़र, चांदी से नज़र आते हो, तुम सदा ऊपर जाने को देते हो, ऊपर जाने देते हो बड़े बड़े वाहन, क्या तुम इतना पीड़ा सहते हो? ये क्या हो गई? सूरज से गप्पे हो गई। अब है पेड़ों से गप्पे। ए पेड़ तुम हो कितने कल्याणकारी, छाया देते हो, भोजन देते हो, वर्षा का हो आधार। सड़क, हे सड़क तुम कितनी शक्तिशाली हो, तुम में इतनी सहनशीलता कहाँ से आई? तुम सदा ऊपर से जाने देते हो बड़े वाहन, क्या क्या तुम कितने पीड़ा सहते हो। एक बार वापस ध्यान से देखना, जो भी है यहाँ तक सफ़ेद, और ये जो है ये तो सिर्फ किसका है? सूरज का है। और सड़क के लिए, सड़क है, सड़क तुम कितनी शक्तिशाली हो, तुम में इतनी सहन शक्ति कहाँ से आई? तुम सदा ऊपर से जाने देते हो बड़े बड़े वाहन, तुम कैसे इतने पीड़ा सहते हो? ये सड़क के लिए आया है। आगे वाला हम प्रश्न देखते हैं, भाषा की बात। चाँद क्या होती है? संज्ञा होती है। संज्ञा से फिर हमने क्या बना दिया? विशेषण। तो क्या बन गई? चांदनी। रात के पहले चांदनी लगा दी तो चांदनी क्या हो गई? विशेषण। नीचे दिए गए विशेषणों से ध्यान से देखना है और बताना कि कौन सा प्रत्यय जुड़ने पर विशेषण बन रहे हैं, और इन विशेषणों के लिए एक एक उपयुक्त संज्ञा भी लिखनी है। गुलाबी, ये लिखा हुआ है गुलाबी पगड़ी। क्या लिखा हुआ है? गुलाबी पगड़ी। तो विशेषण क्या हो जाएगा? इसमें गुलाबी है, एक में लिखा हुआ मखमली, फिर लिखा हुआ कीमती, फिर लिखा हुआ है ठंडा। तो ये विशेषण है सारे के सारे, ठंडी, जंगली, कश्मीरी। तो कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? गुलाब से गुलाबी, मखमल से मखमली, कीमत कीमत से कीमती, ठंड से ठंडी, जंगले से जंगल से जंगली, कश्मीर से कश्मीर। कौन सा प्रत्यय लगा हुआ इन सब में? ई प्रत्यय लग करके क्या बनाया गया है? विशेषण बनाया गया है। इनके आगे संज्ञाएं जोड़ी गई हैं, हमें अन्य संज्ञाएं जोड़ करके लिखना है। गुलाबी क्या हो सकती है? यहाँ पे गुलाबी साड़ी लिखा है, लेकिन हम गुलाबी अन्य भी कुछ लिख सकते हैं। गुलाबी पगड़ी लिखा हो तो गुलाबी साड़ी लिख सकते हो। मखमली, मखमली बिस्तर होते हैं।
मखमली बिस्तर, कीमती सामान लिख दो, ठंडी खीर हो गई, जंगली जानवर, इसमें जंगली फूल है, कश्मीरी भाषा तो यहाँ पे क्या लिख दी, कश्मीरी कन्या। अन्य उदाहरण हमें लिखना है इसमें। अगला प्रश्न हमारा है, गोल मटोल गोरा चिट्टा कविता में आए शब्दों के इन जोड़ों में अंतर है। यह है कि चिट्टा का अर्थ होता है सफ़ेद और गोरा से मिलता जुलता, जबकि मटोल अपने आप में कोई शब्द, हम कई बार देते बोल देते हैं ना खाना वाना खाया क्या, तो खाने का तो अर्थ होता है लेकिन वाने का अर्थ होता है क्या, नहीं हो ना, चाय वाय पी ली क्या, चाय तो होती है लेकिन वाय क्या होती है। तो इस तरह से कुछ शब्दों का अर्थ नहीं होता, ऐसे ही शब्द हमें सोच करके लिखना और उनका वाक्य में, जैसे खाना वाना, चाय वाय, पानी वानी, मोल तोल, ठीक है। तो खाना वाना तो अच्छा ही बना है, चाय वाय का प्रबंध नहीं है, मुझे पानी वानी भी नहीं पिलाया, दुकानदार ने मोल तोल करके ही सौदा दिया है। इस तरह से हमें इसके क्या बनाने हैं, वाक्य बनाने हैं। अगला प्रश्न है, बिल्कुल गोल कविता में इसके दो अर्थ हैं, गोल का मतलब आकार भी होता है और गोल का मतलब क्या होता है, गायब हो जाना। ऐसे तीन और शब्द सोचकर हमें वाक्य बनाने हैं, मतलब दो अर्थ निकले, ऐसे शब्द जिनके क्या निकले, दो अर्थ निकले, ऐसे शब्द लिखने हैं और उनका क्या बनाना है, हमें वाक्य बनाना है। पत्र, पत्र का मतलब होता है पत्ता, एक तो क्या होता है पत्ता, पत्र का मतलब एक तो पत्ता होता है, एक पत्र जो हम चिट्ठी देते हैं लोगों को वो होता है। तो वसंत में पत्र कैसे हो जाते हैं, झड़ने लग जाते हैं वृक्षों से। और एक आज दादी माँ का पत्र आया था। अंबर एक तो वस्त्र को बोलते हैं, एक आकाश को बोलते हैं। जैसे हम कहते हैं विष्णु भगवान ने पीले अंबर पहने हैं, पीताम्बर पहने हैं, तो वो क्या हो जाएगा, वस्त्र होता है। एक रात में अंबर की शोभा ही क्या होती है, अलग ही होती है, आकाश के लिए होता है। कनक होता है, एक तो सोना, एक होता है धतूरा। कनक क्या होता है, एक अर्थ होता है सोना, दूसरा अर्थ होता है धतूरा। तो हमने कह दिया कि यह जो है सोने का हार कनक से बना हुआ है, ये हार कनक से बना हुआ है, अर्थात सोने से बना हुआ है। एक कनक खाने से आदमी क्या हो जाता है, धतूरा खाने से आदमी पागल हो जाता है। इस तरह से कुछ शब्द होते हैं जिनका क्या होता है, दो दो अर्थ निकलते हैं। कुछ शब्दों के क्या होते हैं, दो दो अर्थ निकलते हैं। एक बार हम इसको वापस रिवाइज कर लेते हैं फटाफट से। आप पहने हुए हैं कुल आकाश के माध्यम से लड़की क्या कहना चाहती है कि आपके सम, आपके चारों तरफ जो संपूर्ण आकाश है वह कैसा प्रतीत हो रहा है कि इस आकाश, ये आकाश आपके वस्त्र हैं और उस पर क्या जुड़े जड़े हुए हैं, सितारे जड़े हुए हैं। कवि ने चाँद से गप्पें किस दिन लगाई होंगी? कवि ने अष्टमी से पूर्णिमा के बीच में चाँद से गप्पें लगाई होंगी। क्यों? क्योंकि उस दिन उस, उस बीच में चाँद तिरछा और गोल होता है। नई कविता में तुक या छंद के बदले बिंब का प्रयोग होता है। जैसे ऐसी होती है किसी की तस्वीर, जैसे ही कोई शब्द पढ़ेंगे तस्वीर सामने आती है, तो ऐसे कौन कौन से शब्द हैं इस पाठ में? चाँद, गोल मटोल, तिरछे, ये सारे ऐसे शब्द हैं जिनकी तस्वीर हमारे मन में आ जाती है। कुछ लोग बड़ी जल्दी चिढ़ जाते हैं, तो चाँद अगर किसी बात से चिढ़ता हो तो हमने ऐसी कविता में कौन सी बात कही है जिससे वो चिढ़ सकता हो? एक तो हमने कहा तिरछा है ये बहुत, उससे भी वो चिढ़ सकता है। एक हमने कहा कि इसको क्या है, घटने और बटने की बीमारी है, उस बात से भी वह गुस्सा हो सकता है और हमें कह सकता है कि ये तो क्या है, आपके नज़रों का फेर है, आप अपनी नज़र सही कराओ और डॉक्टर से चश्मा लगवाओ। यदि सूरज से गप्पे लगाते तो हम क्या क्या लिखते? सूरज से गप्पे, अरे सूरज भाई क्यों इतने नाराज हो, पता नहीं तुम सभी को जलाए जाते हो, तपाते हो, दुनिया को जी भर झुलसा देते हो। फिर पेड़ से गप्पे लगाएंगे तो कैसे होगा? ए पेड़ तुम हो कितने कल्याणकारी, छाया देते हो, भोजन देते हो, वर्षा का क्या हो, आधार हो। सड़क से, हे सड़क तुम कितनी शक्तिशाली हो, तुम में इतनी सहनशीलता कहाँ से आई। चांद संज्ञा है तो चांद से क्या बन गया? चांदनी। चांदनी क्या होता है? विशेषण होता है। चांदनी रात, तो रात का क्या विशेषता है कि वो चांदनी जैसी है, तो चांदनी रात हो गया। ऐसे ही इनमें कौन कौन से विशेषण है? गुलाबी, मखमली, कीमती, ठंडी, जंगली, कश्मीरी। कौन सा प्रत्यय लग के? ये प्रत्यय लग करके। इसमें हमें अलग संज्ञाएं जोड़नी है। गुलाबी पगड़ी दी हुई है तो गुलाबी हम लिख सकते हैं, गुलाबी साड़ी, मखमली बिस्तर, कीमती सामान, ठंडी खीर, जंगली जानवर, कश्मीरी कन्या। गोल मटोल, ऐसे गोरा चिट्टा, तो गोल में गोल का अर्थ होता है, मटोल क्या होता है? गोरा और चिट्टा। गोरा होता है लेकिन चिट्टा क्या होता है? तो कुछ शब्द ऐसे ही जोड़ दिए जाते हैं। वैसे ही हमें कुछ चार शब्दों के युग में बताने हैं। खाना वाना, चाय वाय, पानी वानी, मोल तोल। बिल्कुल गोल कविता, इसके दो अर्थ निकलते हैं। ऐसे ही कुछ शब्द हो लेने हैं जिनके दो अर्थ निकलते हैं। तो पत्र, पत्र के दो अर्थ क्या होते हैं? पत्ता और चिट्ठी। अंबर के आकाश और वस्त्र, कनक के सोना और धतुरा। इस तरह से आपको अपनी नोटबुक में ये सारे प्रश्नोत्तर करने हैं और व्हाट्सएप पे मुझे अपने ग्रुप में सेंड करने हैं। एक बार में प्रश्नोत्तर समझ में नहीं आए दोबारा वीडियो देखना और अच्छे से इनको करना, अच्छे से इनको क्या है करना है आपको, ठीक है। धन्यवाद।